नमस्कार, मैं आरती बघेल, स्वागत जिंदगी न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। कोरोना महामारी के चलते देश में सभी स्कूल, कॉलेज, मंदिर, मस्जिदों को खोलने पर पाबंदी है, लेकिन दिल्ली से सटे फरीदाबाद में मासूम बच्चों की ज़िंदगी से खेलने वाले मौलवी का वीडियो खूब वायरल हो रहा है। बता दें कि इस वीडियो के वायरल होने के बाद लोग अलग अलग प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। इस वीडियो में दिखाई दे रहा है कि 40 से 45 बच्चों को इस्लामिक शिक्षा देने के नाम पर मौलवी ने कोरोना महामारी को ताक पर रख दिया और सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क व सैनिटाइजेशन सभी को भूल गया। इस वीडियो में वायरल होने के बाद फरीदाबाद पुलिस हरकत में आई है और मौलवी को गिरफ्तार कर धारा 188 के तहत मामला दर्ज कर जांच के बाद उचित कार्रवाई की बात कर रही है। वहीं इस बारे में वीडियो के बारे में जब एसीपी धारणा यादव से बात की गई तो उन्होंने बताया कि वायरल वीडियो में बच्चों को शिक्षा देते दिखाई दे रहे एक शिक्षक को गिरफ्तार कर उसके खिलाफ सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का इस्तेमाल न करने के चलते धारा 188 के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है। उन्होंने कहा कि कानून का किसी को भी उल्लंघन करने नहीं दिया जाएगा।
नाम
वकील साहब, ये वीडियो वायरल हो रहा है, यहाँ का बच्चे पढ़ रहे हैं 35 से 40, क्या है ये?
जी जी। ये बच्चे पढ़ नहीं रहे थे सर, वो आज जुमेरात थी, 10-10 रुपया जो है हम लेते हैं, जुमेरात तो बकरा ईद आ रही है, तो हमारा थोड़ा खर्चा वर्चा नहीं था हमारे पास, तो बच्चों से 10-10 रुपये घरों से मंगाए थे आज, तो मैं कि बकरा ईद हमारी थोड़ी अच्छे से मन जाएगी, कोई काम नहीं है, कुछ नहीं है।
तो आप मस्जिद के इमाम हैं, क्या हैं?
नहीं, पहले लॉकडाउन से पहले हम बच्चे ही पढ़ाते थे, तो बहुत दिन के बाद आज बच्चों को बुलाया था, परसों है ना बकरा ईद,
जी।
जी।
तो पैसा नहीं थे, तो बच्चों से 10-10 रुपये मंगा के घरों से, तो हमने अपने खर्चे के लिए 10-10 रुपये मंगाए थे।
नहीं, लेकिन जैसे देखा गया है सोशल डिस्टेंसिंग नहीं थी, छोटे-छोटे बच्चे थे वो।
कोरोना काल चला हुआ है, स्कूल बंद है, मदरसे बंद है,
हाँ।
हाँ, तो ये स्कूल कुछ नहीं था सर।
लेकिन बच्चे तो बैठे थे ना साथ में, 35 से 40 बच्चे एक साथ।
हाँ, तो सर वो सब बच्चे पैसे लेकर आए थे, उनको समझाने के लिए हमने कि नो भाई हमारे पास खर्चे को कुछ नहीं, अपने घरों से 10-10 रुपये लेकर आओ, तो वो लेकर आए थे। तो उस
लेकिन आप एक एक करके भी तो रुपए ले सकते थे उनसे, आपने एक साथ सब बच्चों को बिठाया और यहाँ
सब तो सबको लिस्ट नाम लिख रहे थे ना, हम किसके घर से आए हैं।
पे बच्चे कॉपी खोल के पढ़ भी रहे थे। वीडियो में जैसा देखा किसी के पास मास्क, किसी बच्चे के पास मास्क नहीं था, आपके पास सैनिटाइजर नहीं था, और एक साथ में इतने बच्चे यहाँ पे बिठाना एक तरह से गैर कानूनी इसको कहा जा सकता है, क्योंकि कोरोना काल में जिस तरह से बच्चों को बिठाया गया उनकी जान पे खतरा हो सकता था।
नहीं, वो अपने अपना। हाँ जी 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 जी, वो सब मैंने कुछ पढ़ाना नहीं है, मेरा पढ़ाना मकसद नहीं था उसमें
आप मानते हैं कि गलत किया आपने?
इसको। नहीं सर, वो हाँ सर, एक साथ तो बैठे हुए थे बच्चे।
बच्चों को एक साथ बिठाया आपने, इतने बच्चों, मानते हैं गलती हुई?
जी जी जी, गलती तो है, लेकिन खर्चे को नहीं थे पैसा, तो क्या।
मानते हैं ना कि गलती हुई, लेकिन आपने अपने खर्चे के चक्कर में इतने बच्चों की जान को जोखिम में डाल दिया।
अगर किसी बच्चे को कोरोना पॉजिटिव हुआ तो उसका जिम्मेदार कौन होगा?
सर ये तो आज ही तो बुलाया था जी बच्चों को, बस आज ही बच्चों को।
तो कितने बच्चे पढ़ाते हैं आप वैसे अमूमन, कितने लॉकडाउन से पहले?
पहले हम लॉकडाउन से पहले बच्चे वो 40-45 बच्चे हमारे पास पढ़ते हैं, आज भी उतने ही बच्चे थे।
आज कितने बच्चे आए थे आपके पास?
ये बच्चे आते कहाँ कहाँ से हैं?
इसी कॉलोनी के हैं।
चलो नहीं।
ये कौन सी कॉलोनी और कौन सा एरिया है?
ये बसंतपुर कॉलोनी है जी, हरियाणा में आती है।
अच्छा
बसंतपुर कॉलोनी है, हरियाणा है ये, जमुना के किनारे पे।
ठीक। मैम, जो अपना बसंतपुर का इंक्लेव पार्ट 2 है, वहाँ से पुलिस ने एक टीचर को गिरफ्तार किया है, क्या है पूरा मामला?
आज दोपहर को सूचना मिली थी कि एक व्यक्ति अपने घर में कुछ बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रहे हैं। मौके पर पुलिस पहुंची तो वहाँ पे एक ट्यूशन पहले पढ़ाते थे, 3-4 महीने लॉकडाउन से बच्चे आए नहीं थे, तो आज उन्होंने करीब 20-25 बच्चों को अपने घर में कमरे में इकट्ठा किया हुआ था उर्दू का ट्यूशन पढ़ाने के लिए। 188 की कार्रवाई हमने उनके खिलाफ की है। किसी भी बच्चे ने या टीचर ने मास्क नहीं लगाया हुआ था।
मैम, जैसा देखा गया है कि मस्जिद के साथ में था और जिस हिसाब से देखा गया वहाँ रेगुलर इस तरह का मदरसा या कहें इस्लामिक एजुकेशन दी जाती थी, लेकिन वहाँ पे रेगुलर 35 से 40 बच्चे आते थे। उसके बाद भी वहाँ सैनिटाइजेशन या किसी तरह के मास्क या किसी भी तरह के सोशल डिस्टेंसिंग की कोई पालना नहीं की गई थी।
अभी तक ऐसी कोई बात सामने नहीं आई है जिससे ये साबित हो पाए कि वहाँ रेगुलर बच्चे आते थे। जितनी अभी तक की इन्वेस्टिगेशन है उससे यही पता चल रहा है 4-5 महीने से वो बंद था, इस तरह की कोई एक्टिविटी वहाँ नहीं थी जब से लॉकडाउन हुआ है। आज ही उन्होंने बच्चे बुलाए थे, पुराने कोई टीचर है और वो मस्जिद में नहीं, अपने घर में उसने बुलाए थे, मस्जिद के बगल में उसका घर है, घर में बच्चे पढ़ने के लिए बुलाए थे, छोटे बच्चे 4-5 महीने के गैप के बाद। और मास्क क्योंकि उन्होंने किसी ने नहीं लगाया हुआ था, इकट्ठे बैठे थे। टीचर का ट्यूशन का काम शायद 4-5 महीने से बंद था तो पैसों की तंगी थी, इसीलिए वो 10-10 रुपए में ट्यूशन पढ़ा रहा था, उसने बच्चे बुला लिए।
मैम, अभी साथ में देखा
उनकी 188 की कार्रवाई की गई है।
गया जो मस्जिद है उसमें भी जो वहाँ के इमाम थे वो बच्चों को पढ़ा रहे थे और उसमें भी कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं थी, कोई मास्क का प्रयोग नहीं किया जाता, किसी तरह का कोई इस तरह का नहीं था कि जिससे बच्चों को कोरोना से बचाया जा सके। तो उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई की है?
सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स की उल्लंघना को लेके जो उचित कार्रवाई नियमित रूप से अमल में लाई जाती है वो लाई जा रही है और लाई भी जाएगी। और ये सभी के लिए है, ये और भी लोग जो उल्लंघना कर रहे हैं उनके ऊपर भी ये कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
नहीं तो जो उसके इमाम है मैम, उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई की गई है?
अभी तक उसकी कोई रिटर्न कंप्लेंट या वीडियो या इस तरह की कोई बात सामने नहीं आई है, आएगी तो उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। जो भी कानून की उल्लंघना करेगा नियमित रूप से जो कार्रवाई होनी चाहिए वो अमल में लाई जाएगी।
मैम, ये जो कार्रवाई है जो आप बता रहे हैं, इसमें क्या कितना जुर्माना या सज़ा का प्रावधान है क्या इसमें?
इसमें प्रावधान है, इनको 188 में पेश किया जाएगा, डिपेंड करता है फिर।